नमस्कार बच्चों, मेरा नाम मीनाक्षी शर्मा है और मैं आपकी हिंदी टीचर हूँ। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी घर में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज मैं आपको आपकी पाठ्यपुस्तक आरबीएससी हिंदी कक्षा पाँच का ग्यारहवां पाठ नीति के दोहे का शेष पाठ पढ़ाऊँगी। इससे पहले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? कबीरदास जी के दोहे। और आज हम क्या पढ़ेंगे? रहीम दास जी के दोहे। तो बच्चों, आइए पढ़ते हैं। रहीम दास जी का पहला दोहा है, रहीमन धागा प्रेम का, मत तोड़ो छिटकाए, टूटे से फिर ना जुड़े जुड़े गांठ पड़ जाए। तो इसमें रहीम दास जी के कहते हैं तो रहीम दास जी कहते हैं कि जो प्रेम है वो धागे के समान होता है, उसे हमें कभी भी झटका देकर नहीं तोड़ना चाहिए। यदि जो प्रेम रूपी धागा है वो यदि टूट जाता है तो फिर से नहीं जुड़ता है, और अगर जुड़ भी जाए तो उसमें गांठ अवश्य पड़ जाती है। जैसे धागा होता है ना, यदि आप उसको तोड़ दो तो क्या आप उसे पहले की तरह जोड़ सकते हो? नहीं जोड़ सकते। अगर जोड़ोगे भी तो उसमें गांठ लगाकर ही जोड़ पाओगे, उसमें गांठ अवश्य ही पड़ जाएगी। उसी प्रकार जो प्रेम होता है ना, वो भी धागे के समान होता है। तो हमें क्या करना चाहिए, उसको कभी भी झटका देकर रिश्तों को नहीं तोड़ना चाहिए। यदि प्रेम टूट जाता है तो वो फिर से जुड़ता नहीं है प्रेम रूपी धागा, और जुड़ता भी है तो उसमें गांठ अवश्य ही पड़ जाती है। हमारे मन में मनमुटाव अवश्य ही रहता है कि इस बात पे हमारी लड़ाई हुई थी या कोई भी बात होती है तो वो बात मन में हमेशा रहती है। वो प्रेम संबंध जो है वो पहले जैसा कभी भी नहीं होता है। बड़े बड़ाई ना करे, बड़े ना बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे लाख हमारो मोल। तो इसमें रहीम दास जी कहते हैं कि जो लोग महान होते हैं वो अपनी बड़ाई स्वयं नहीं करते हैं और बड़े-बड़े बोल भी नहीं बोलते हैं, अपनी प्रशंसा खुद नहीं करते हैं। तो वो कह रहे हैं कि रहीम दास जी कि जो हीरा होता है ना, हीरा क्या होता है सबसे अच्छा? तो हीरा क्या होता है बच्चों? बहुमूल्य पदार्थ होता है, रत्न होता है, है ना। तो जो हीरा है वो कब कब कहता है कि हमारा मूल्य लाख रुपए के समान है, अर्थात वह कीमती होते हुए भी कभी अपना मूल्य अपने मुँह से नहीं बताता है। उसी प्रकार महान व्यक्ति भी अपने गुणों का बखान स्वयं नहीं करते हैं, अपने मुँह से नहीं करते हैं। तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पिए न पान, कहे रहीम पर काज हित, संपत्ति संजही संचही सुजान। तरुवर यानी वृक्ष, सरवर माने सरोवर। तो रहीम दास जी कह रहे हैं कि जिस प्रकार वृक्ष अपने फल स्वयं नहीं खाता है, सरोवर अपना पानी स्वयं नहीं पीता है। आपने देखा है क्या कभी वृक्ष अपने फल खुद खा रहा है या न, सरोवर या नदियाँ अपना पानी स्वयं पी रही हैं? नहीं, वो क्या करते हैं, परोपकार के लिए बहते हैं, परोपकार के लिए वृक्ष देते हैं। तो रहीम दास जी कहते हैं कि जो उसी प्रकार जो सज्जन व्यक्ति होते हैं वो भी संपत्ति संचही, दूसरों के काज के लिए, दूसरों के कार्य के लिए या दूसरों के हित के लिए ही संपत्ति को एकत्रित करते हैं, संचय करते हैं। वे अपने लिए धन का संचय नहीं करते हैं। जिस प्रकार वृक्ष कभी स्वयं फल नहीं खाता है, सरोवर अपना पानी स्वयं नहीं पीता है, उसी प्रकार रहीमदास जी कहते हैं कि सज्जन व्यक्ति भी दूसरों के कार्य को कार्य को सब पूर्ण करने के लिए या दूसरों के हित करने के लिए ही संपत्ति का संचय करते हैं, धन इकट्ठा करते हैं, स्वयं के लिए नहीं। जे गरीब पर हित करे ते रहीम बड़ लोग, कहा सुदामा बापुरो कृष्ण मुताई जो। तो इसमें रहीम दास जी कहते हैं कि जो लोग गरीबों का हित करते हैं वे ही महान लोग होते हैं। जैसे जो सुदामा थे ना, वो कैसे थे? असहाय थे, गरीब थे। उनको भी भगवान ने, भगवान श्री कृष्ण ने अपनी मित्रता के योग्य, जोग माने योग्य, मित, मिताई माने मित्रता, मित्रता के योग्य समझा और अपने बराबरी का दर्जा देकर उनका मान बढ़ाया। तो इसमें कह रहे हैं कि जो गरीब लोगों का हित करते हैं वो ही बड़े लोग या महान लोग होते हैं। जैसे बेचारे गरीब सुदामा को श्री कृष्ण ने अपने मित्रता के योग्य समझा। तो बच्चों, ये इसके शब्दार्थ हैं इस पाठ के, इन्हें आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। मिलिया मिला, खोजा खोजना, बलिहारी न्योछावर, सरवर तालाब, संचय ही संचय करते हैं, परहित दूसरों की भलाई, साईं ईश्वर या भगवान, कुटुंब कुटुंब या परिवार, साधु सज्जन, छिटकाए झटका देकर, तरुवर पेड़, बापुरो असहाय या बेचारा, मिताई मित्रता या दोस्ती। देखो बच्चों, इसमें एक प्रश्न दिया हुआ है, इनके क्या करना है, सही उत्तर का क्रमाक्षर छांटकर कोष्ठक में लिखना है। तो पहला है इसमें, बुरा जो देखन मैं चला का आशय है कि जब मैं बुरे व्यक्ति को ढूँढने चला तो मुझे क्या बुरे ही बुरे मिले, कोई बुरा नहीं मिला, सब कुछ कुछ बुरे और कुछ भले मिले या सब भले ही भले मिले। तो इसका उत्तर लिखेंगे, कोई बुरा नहीं मिला। ख, बड़े बड़ाई ना करे, दोहे में हीरा अपना मूल्य इसलिए नहीं बताता है क्योंकि वह बोल नहीं सकता है, उसे अपना मूल्य मालूम नहीं है। ना बताना बड़प्पन की निशानी है या लाख रुपए का मोल कम है। तो इसका उत्तर क्या होगा, ग, ना बताना बड़प्पन की निशानी है। एक प्रश्न है, दोहे को पंक्तियों को पूरा करना है। तो इसमें हमें क्या करना है, जो दोहे की पंक्तियां हैं उनमें से देखकर इनको पूरा करना है। बुरा जो देखन मैं चला, बुरा ना मिलिया कोई, मैं भी भूखा ना रहूं, साधु ना भूखा जाए। सा है, रहीमन धागा प्रेम का, मत तोड़ो छिटकाए, तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पिए न पान। तो बच्चों, इसके इन शब्दार्थों को आप अपने उत्तर पुस्तिका में करेंगे। धन्यवाद।